Mild collection in cul de sac का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। इसमें सबसे पहले मैं आपको कल डे सैक का मतलब बता देता हूँ। कल डे सैक का मतलब होता है कोई भी चीज़ ऐसी होती है जो आगे से बंद होती है, यानी कि जिसमें आर पार जाने की जगह नहीं होती, उसको कल डे सैक कहा जाता है। तो आम भाषा में जब हम बात करें तो कल डे सैक का मतलब होता है कि किसी चीज़ का बस ठहराव पर आ जाना या किसी चीज़ का रुक जाना या उसमें आगे जाने की जगह नहीं होना। लेकिन जब हम कोई मेडिकल चेकअप कराते हैं तो उसमें जो कल डे सैक आता है तो वो किसी ऐसे ऑर्गन के लिए या किसी ऐसी थैली के लिए आता है जो आगे से बंद होती है, यानी कि जो कोई ट्यूब जैसी संरचना या कोई भी शरीर में हमारे थैली जैसी संरचना होती है जिसमें आर पार जाने की, आगे जाने की जगह नहीं होती, तो उसको कल डे सैक कहते हैं। और माइल्ड कलेक्शन का मतलब होता है कि उसमें हल्का सा कोई चीज़ इकट्ठी हो गई है, यानी कि आम भाषा में हम कहते हैं कि इस जगह पर पानी भर गया है, तो उसको mild collection in cul de sac कहते हैं। यानी कि शरीर में कोई भी ऐसा अंग होता है या कोई थैली जैसी, ग्रंथि जैसी संरचना होती है जिसमें आर पार निकलने की जगह नहीं होती और उसमें कुछ भी फ्लूइड जैसा भर जाता है हल्का सा, तो उसको हम mild collection in cul de sac कहते हैं। यह जानकारी आपको शैक्षिक उद्देश्य से दी गई है। इसमें आपको सिर्फ कल डे सैक का मतलब बताया गया है। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।